बताना है कि कौन सा subspace नहीं है mn(r का। तो सबसे पहले अगर Dimension की बात करें, dimension of M n by n matrices and उसकी जो एंट्रीज आ रही हैं वो रियल से आ रही हैं, इसकी जो Dimension होती है वो एन स्क्वायर होती है। अगर हम बात करें कि इसमें से कौन सा ऑप्शन subspace फॉर्म नहीं करेगा, तो एक एक ऑप्शन को हम चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं दे रखा है वो मैट्रिसेस जिनका ट्रेस जो है जीरो होता है, तो इसमें क्या जीरो Matrix होगी? यस, इसमें कोई भी साइज का जीरो Matrix लेंगे तो उसका ट्रेस जीरो होगा, तो वो बिलोंग कर जाएगा सेट में। अगर हम कोई भी Matrix लें जिसका ट्रेस जीरो है, इसका मतलब मान लीजिए इसके diagonal elements A B C इस तरह से हैं, अगर हम उसको किसी भी स्केलर से मल्टीप्लाई करा देते हैं, यानी कि सी से मल्टीप्लाई करा देते हैं, तो सारी टर्म्स में सी आ जाएगा और हम फिर सी को कॉमन ले सकते हैं, यानी कि फिर से उसका जो नेक्स्ट Matrix आएगी स्केल करने पर, स्केल करने पर Matrix जो आएगी उसका भी ट्रेस जीरो होगा। अब अगर दो Matrix हम लेते हैं जिनका ट्रेस जीरो है, तो इसमें इसका ट्रेस जीरो है, इसका मतलब हुआ मान लीजिए इसके एलिमेंट है ए बी सी और इन तीनों का सम जीरो है, ऐसे इसके एलिमेंट्स ले लेते हैं ई एफ जी, इन तीनों का सम भी अगर जीरो है तो जीरो प्लस जीरो फाइनली हमें जीरो Matrix मिल जाए, वो सॉरी जो Matrix मिलेगा उसका डायगोनल सम भी जीरो होगा। तो इस तरह से ये तो subspace फॉर्म करेगा, लेकिन हमें देखना है जो subspace फॉर्म ना करे, तो ऑप्शन ए हमारा चॉइस नहीं होगा। अब ऑप्शन बी की तरफ चलते हैं। यहाँ पर ऑप्शन बी में कहा है कि वो मैट्रिसेस जिसका Determinant जीरो है, तो जीरो Matrix का Determinant जीरो होता है, तो जीरो Matrix इसमें होगी। दूसरी बात, अगर हम कोई भी Matrix ए लेते हैं जिसका Determinant जीरो है और एक दूसरी Matrix लेते हैं जिसका Determinant भी जीरो है, तो जरूरी नहीं है कि उनके सम का Determinant भी जीरो है। इस एग्जाम्पल को आप देख सकते हैं। यहाँ पर अगर मैं वन जीरो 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 अगर ये Matrix लेता हूँ तो इसका Determinant आपको जीरो मिलेगा, और अगर मैं जीरो वन जीरो जीरो लेता हूँ इसका Determinant भी जीरो मिलेगा। लेकिन अगर इन दोनों का सम मैं लेता हूँ तो वो जो मिलेगा सम वो मुझे मिलेगी वन जीरो जीरो वन, यानी कि एक आइडेंटिटी Matrix, और इसका जो Determinant होता है वन होता है, यानी कि इस केस में ये subspace फॉर्म नहीं करेगा, तो ये हमारे लिए करेक्ट ऑप्शन होगा। लेकिन हम दूसरे दो, जो दो ऑप्शन बचे हैं उसको भी वेरीफाई कर लेते हैं। यहाँ पर ऑप्शन सी में कहा गया है जिसका फर्स्ट एलिमेंट जीरो हो, तो जीरो Matrix का फर्स्ट एलिमेंट जीरो होता है प्रिंसिपल डायगोनल का। अगर कोई दूसरे Matrix ले जिसका एलिमेंट, फर्स्ट एलिमेंट जीरो है और उसको अगर किसी भी स्केलर से मल्टीप्लाई कराते हैं तब भी वो जीरो ही रहेगा। और अगर कोई इस तरह से हम दो Matrix चूज करते हैं ए और बी जिनके फर्स्ट एलिमेंट जीरो हैं तो इनका सम भी जीरो होगा, यानी कि दोनों के सम करने से जो Matrix आएगी सी उसका फर्स्ट एलिमेंट भी जीरो होगा, तो ये subspace फॉर्म करेगा ऑप्शन सी, तो ये इसलिए हमारे लिए चॉइस नहीं होगा। और आप जानते हैं यहाँ पर ट्रांसपोज दे रखा है, यानी कि जीरो Matrix का ट्रांसपोज जीरो Matrix मिलेगा, sum of two transpose symmetric matrix, sorry transpose दे रखा है, यानी कि Symmetric डेफिनि-, Symmetric matrix की डेफिनेशन है। तो दो Matrix का सम भी Symmetric होता है और किसी से भी स्केल्ड करने पर Matrix फिर से Symmetric ही रहती है, तो ये भी हमारा subspace फॉर्म करेगा, इसलिए ये भी डिजायर नहीं है। तो एक ऑप्शन जो नॉट subspace है वो ऑप्शन बी होगा।